एक बार एक किसान था। एक दिन उसने अपने खेतों में फसल उगाई।
आज के इस वीडियो पे मैं आपको सिखाऊंगा कुछ इस तरीके की आवाज़ आपको स्टोरी वीडियो में ऐड करना, जैसा कि आपने अभी इस वीडियो के स्टार्टिंग में सुना। तो बने रहो इस वीडियो के साथ एंड बिना टाइम वेस्ट किए गाइस इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, कुछ इस तरीके से स्टोरी एडिट कर लेनी है। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे अभी देख पा रहे हो, हमारी स्टोरी ऊपर की तरह ऑटोमेटिक वो जा रही है। कुछ इस तरीके से एडिट कर लेना है। अगर आपको एडिट करने नहीं आता तो मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, तो आप उस वीडियो को देख करके वहां से एडिट करना सीख सकते हो। ठीक है, तो अब बात करते हैं कि उस तरीके का वॉइस कैसे बनाएं और कैसे इस वीडियो में ऐड करें, अपने स्टोरी वीडियो में ऐड करें। ओके, तो सबसे पहले हम लोगों को अपना ओपन कर लेना है play store. Play store open करने के बाद यहाँ पे हम लोग को सर्च बार पे क्लिक करके सर्च कर लेना है मेटा वॉइसर। मेटा वॉइसर लिख के सर्च करोगे तो आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आएगा। ध्यान से देख लो, यही एप्लीकेशन हम लोग को इंस्टॉल करना है। ओके, इंस्टॉल करने के बाद हम लोगों को यहाँ से अपनी मेटा वॉइसर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल करके आएगा और अभी हम लोग को इसको मिनिमाइज करेंगे और चलेंगे अपने स्टोरी पे, जहाँ पे हम लोगों ने अपने स्टोरी को नोटपैड में सेव करके रखा है। आपकी जहाँ भी स्टोरी है आप वहाँ से वहाँ से अपनी स्टोरी ले लेना। ठीक है, लेकिन एक बात का ध्यान देना, जो हम लोग की स्टोरी है देख सकते हो यहाँ पे बीच बीच में हम लोग की स्टोरी में गैप नज़र आ रहा है। ठीक है, तो इस गैप को हम लोग यहाँ से डिलीट कर लेंगे। स्टोरी में कोई भी गैप नहीं होना चाहिए, तभी आपकी स्टोरी प्रॉपर तरीके से बन पाएगी। तो हम लोग फटाफट से सारे गैप्स को डिलीट करते हैं और देख सकते हो यहाँ पे मेरे स्टोरी में कोई भी गैप अब नहीं है। ठीक है, इसके बाद हम लोग इसको कहीं पे भी लॉन्ग प्रेस करके सेलेक्ट ऑल करेंगे और इसको अपनी स्टोरी को कॉपी कर लेंगे। ओके, कॉपी करने के बाद हम लोग को चलना है फिर से वही एप्लीकेशन में, मेटा वॉइसर में, जो कि अभी हम लोगों ने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया था। तो यहाँ पे अगर आप देखना चाहो तो यहाँ पे आपको बहुत सारे आवाज़ भी देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि ये यहाँ पे एरो का ये ऑप्शन बना हुआ है, मैंने सर्कल से मार्क लगाया है। यहाँ से आप क्लिक करोगे इस पर तो आपको यहाँ पे बहुत सारे आवाज़ देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे इंग्लिश यहाँ पे आप, आपको ऊपर सबसे ऊपर सिलेक्टेड है। यहाँ पे एक बार क्लिक करना है एंड आपको यहाँ से हिंदी खोज करके हिंदी वॉइस को सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ पे आप जाओगे मेल वाले पे तो मैं आपको कुछ आवाज़ें जो मैं आपको सुना देता हूँ, आप किसी को भी सिलेक्ट करके उस आवाज़ में अपनी स्टोरी को रिकॉर्ड कर सकते हो। तो कुछ आवाज़ें मैं आपको सुना देता हूँ, बाकी आप अपने मनपसंद से अपने चॉइस के हिसाब से उस आवाज़ को सिलेक्ट कर लेना। ठीक है, तो देख सकते हो मैं मधुर वाला प्ले करता हूँ,
हेलो दोस्तों, मैं हूं मधुर। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है।
तो देख सकते हो कुछ इस तरीके का यहाँ पे इसका आवाज़ है।
आज इस वीडियो में मैं पैरासाइट नामक एक।
और नेक्स्ट करेंगे हम लोग हेमंत वाले में।
हाय, मैं हेमंत हूँ। जो चीज मुझे वास्तव में उत्साहित करती है वह है कृत्रिम बुद्धिमत्ता के बारे में मनुष्य।
तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको मेल मेल वॉइसेस बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे। अगर आप फीमेल वॉइस में बनाना चाहते हो तो वह जस्ट ऊपर सिंपली क्लिक कर देना यहाँ पे फीमेल वाले पे, तो यहाँ पे भी आपको बहुत सारे फीमेल वॉइस भी मिल जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से मैं आपको एक दो वॉइस यहाँ पे सुना देता हूँ,
मैं आपकी एक्सक्लूसिव वॉइस अभिनेत्री हूँ। क्या आप पता लगा सकते हैं कि मैं किस तरह की आवाज़ अभिनेत्री हूँ? यदि आपको लगता।
देख सकते हो। और कुछ एक और प्ले करके मैं आपको दिखा देता हूँ।
शेर जंगल का राजा होता है। वह अपने जंगल में सबको डरा कर रहता है।
ओके, तो आपको जो भी वॉइस चाहिए सिंपली उस पर क्लिक कर देना है, तो आपका वो वॉइस सेलेक्ट हो जाएगा।
शेर भयंकर और बलशाली होता है।
यहाँ पे मैंने नैना का वॉइस लिया है, नैना का वॉइस मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया और हम लोगों ने अभी जो अपनी स्टोरी कॉपी की थी उसको यहाँ पे सिंपली इंसर्ट टेक्स्ट here यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे आपको एक नीचे ऑप्शन दिख रहा है लिसन का, तो लिसन पे जस्ट क्लिक कर देना है। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, सिंक करेगा, जो आपने स्टोरी यहाँ पे पेस्ट की है उस स्टोरी को ये सिंक करेगा, अपने वॉइस में वो इसको रीड कर रहा है। तो ये डिपेंड करेगा आपके इंटरनेट के ऊपर कि आपका इंटरनेट कितना फास्ट है कितना स्लो है, उस हिसाब से ये समय लेगा थोड़ा सा, ठीक है। जब तक ये सिंक कर रहा है तब तक आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और प्लेलिस्ट चेक करना मत भूलना। जितने भी आपके, अगर आप स्टोरी वीडियोस बना रहे हो तो जितने भी आपके प्रॉब्लम्स है सारे के सारे सोल्व हो जाएंगे। प्लेलिस्ट ज़रूर से देख लेना, वहाँ पे सारे वीडियोस पड़े हुए हैं, ठीक है। ओके, तो देख सकते हो यहाँ पे हमारा वॉइस जो था वो कन्वर्ट हो चुका है और ये प्ले भी हो रहा है, ठीक है।
एक बार एक किसान था। एक दिन उसने अपने खेतों में फसल।
तो हम लोग को अगर यहाँ से सुनना है अपनी स्टोरी तो यहाँ से सुन भी सकते हो, लिसन पे क्लिक करोगे तो ये देखो ये स्टोरी हमारी प्ले हो चुकी है, ठीक है।
एक बार एक किसान था। एक दिन उसने अपने खेतों में फसल उगाई।
तो अभी हम लोग को यहाँ पे प्ले नहीं करना, सुनना नहीं है, आप जस्ट, आपको जस्ट यहाँ सिंपली सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो ये आपसे पूछेगा कि इस स्टोरी को जो सेव कर रहे हो उसको क्या नाम देना है। तो जस्ट आपको यहाँ पे नेम दे देना है अपनी स्टोरी का। मैं यहाँ पे कुछ भी दे देता हूँ, स्टोरी लिख के दे देता हूँ, ठीक है। और यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है, तो आपका ये प्रोजेक्ट रेंडरिंग होकर के सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब ये वॉइस कन्वर्ट जो हुआ हम लोग की गैलरी में वे सेव हो जाएगा। तो देख सकते हो यहाँ पे अपलोडिंग ऑडियो हो रहा है अभी। उसके बाद हम लोगों को इसको डाउनलोड करना पड़ेगा, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं जब तक ये अपलोड हो रहा है। ये सब डिपेंड करेगा आपके इंटरनेट के ऊपर, जितना फास्ट आपका इंटरनेट रहेगा तुरंत अपलोड हो जाएगा, फिर उसको तुरंत आप डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। तो थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे वेट कर लेते हैं। ओके, तो देख सकते हो हमारा ये वीडियो यहाँ पे अपलोड हो चुका है और ये लोडिंग हो रहा था थोड़ा सा, और यहाँ पे आप लोग को नीचे ये डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप प्ले भी करके सुन सकते हो, यहाँ पे आपको एक प्ले का बटन मिल जाता है, प्ले करके देखते हैं, देख सकते हो।
एक बार एक किसान था। एक दिन उसने अपने खेतों में फसल उगाई।
लेकिन एक चिड़िया ने उसके खेत
तो अभी हम लोग इसको पॉज करते हैं और सीधा हम लोग यहाँ डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो आपसे पूछेगा कि आपको वीडियो में इसको डाउनलोड करना है या फिर एम पी थ्री ऑडियो में। तो हम लोग को एम पी थ्री ऑडियो में इसको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। एम पी थ्री ऑडियो पे क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड होना हम लोग हमारा यहाँ से स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे सिंपली आपको उसके बाद डाउनलोड टू माई फ़ोन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करोगे तो ये हमारा देख सकते हो डाउनलोड सक्सेसफुल हो चुका है और यहाँ से हम लोग ओके करेंगे, ठीक है। एक तरीका ये हो गया, आपको एक दूसरा तरीका मैं यहाँ से दिखा दे रहा कि आपको क्या करना है। आपको अपनी स्टोरी को सिंपली यहाँ पे यहाँ पे डाल देनी है, ठीक है, इसमें पेस्ट कर देना है। अगर आपसे डाउनलोड नहीं हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे डिवाइसेस में डाउनलोड वाला प्रॉब्लम आ रहा है, डाउनलोड नहीं हो पा रहा है, तो उसके लिए क्या करना है, आपको अपना स्क्रीन रिकॉर्डर यहाँ से ऑन कर लेना है। मोबाइल के सभी के मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डर होता है, अगर नहीं है तो प्ले स्टोर से कोई भी स्क्रीन रिकॉर्डर वहाँ से डाउनलोड कर लो। और ध्यान देना कि यहाँ से आपका स्क्रीन रिकॉर्डर का ये जो रिकॉर्ड माइक्रोफोन साउंड है इसको ऑफ रखना है, ठीक है। अगर इसको आप ऑन रखोगे ना तो अगल बगल जो आपके साथ नॉइज होता है, मतलब आप बोल आप भी कुछ बोलोगे तो वो भी रिकॉर्ड कर लेगा, तो इसलिए इसको ऑफ रखना है, ठीक है। रिकॉर्ड माइक्रोफोन साउंड को ऑफ रखना है। इसके बाद हम लोग अपना स्क्रीन रिकॉर्डिंग को यहाँ से ऑन कर लेंगे, ठीक है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन कर देते हैं, देख सकते हो यहाँ पे मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन हो चुका है और जस्ट लिसन वाले पे क्लिक कर देना है। तो थोड़ा सा सिंक लेगा उसी तरीके से जैसा कि इसने पहले लिया था, सिंक करेगा थोड़ा सा उस आवाज़ को, तो थोड़ा सा वेट करते हैं जब तक ये सिंक करता है, देख सकते हो।
एक बार एक किसान था। एक दिन उसने अपने खेतों में फसल उगाई, लेकिन एक चिड़िया ने उसके खेत में घोंसला बना लिया।
और यहाँ पे हमारी स्टोरी यहाँ पे ये रिकॉर्ड कर लेनी है पूरी, शुरू से लेकर के अंत तक ये स्टोरी ये पढ़ देगा, रिकॉर्ड हो जाएगा हम लोगों का, ठीक है।
कुछ समय बाद उस चिड़िया ने अपने घोंसले में अंडे दे दिए।
रिकॉर्डिंग होने के बाद, स्क्रीन रिकॉर्डिंग होने के बाद क्या करना है, हम लोग को जस्ट इसको सिंपली पॉज कर देना है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग को बंद कर देना है ताकि हमारी स्क्रीन रिकॉर्डिंग है जो फाइल मैनेजर के अंदर सेव हो जाए, ठीक है।
जल्द ही उन अंडों में से छोटे छोटे चिड़िया के।
इतना करने के बाद हम लोग को यहाँ से वॉइस मिल गया जो हम लोग को वॉइस स्टोरी में डालनी है। इतना करने के बाद हम लोग वापस चलेंगे अपने काइनमास्टर एप्लीकेशन में, जहाँ पे हम लोग को स्टोरी है, स्टोरी हम लोग की एडिट हुई पड़ी है। यहाँ पे एक वॉइस है, इसको मैं डिलीट कर दे रहा, ठीक है। ऑलरेडी हम लोगों ने स्टोरी एडिट कर लिया है लेकिन इसमें वॉइस नहीं है। आपको मैं प्ले करके यहाँ से दिखा देता, देख सकते हो इसमें कोई भी वॉइस नहीं है अभी, ठीक है। तो हम लोग को इसमें सिंपली वॉइस डालना है। तो अभी हम लोगों ने स्क्रीन रिकॉर्डिंग करा या फिर जो डाउनलोड करा, तो जिन्होंने डाउनलोड कर रखा है, ठीक है, तो उनको उनके लिए कैसे करना है वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। तो जिन्होंने डाउनलोड करा है उनको ऑडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हो एक ऑडियो का ऑप्शन है, तो जस्ट इस पर क्लिक करना है।
फिर इधर देखोगे तो आपको बहुत सारे फोल्डर दिख जाएंगे। इस फोल्डर में आपको सबसे नीचे जाओगे तो यहाँ पे एक फोल्डर का ऑप्शन दिखेगा, जस्ट इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में जितने सारे फोल्डर रहेंगे सारे यहाँ पे आपको दिख जाएंगे, ठीक है। तो मैं मेरा जो स्टोरी वहाँ पे डाउनलोड करा था वो मेरा फोल्डर इधर गया है, तो मैं अपने फोल्डर में चाहता हूँ और यहाँ से इसको देख सकते हो, यहाँ पे मेरी वो स्टोरी है।
एक बार एक किसान था। एक दिन उसने
तो जस्ट आपको यहाँ पे एक प्लस का ऑप्शन दिख रहा है, प्लस वाले पे क्लिक करोगे तो आपकी वॉइस स्टोरी में आ जाएगी। तो जस्ट सिंपली इस पे प्लस वाले पे एक बार क्लिक करते हैं और यहाँ से इसको एक बार बैक करेंगे। तो प्ले करके देखते हैं, यहाँ पे हमारी स्टोरी देख सकते हो,
एक बार एक किसान था। एक दिन उसने अपने खेतों में फसल उगाई, लेकिन एक चिड़िया ने उसके खेत में घोंसला बना लिया।
ठीक है, देख सकते हो हमारी स्टोरी यहाँ पे बिल्कुल सही चल रही है, ठीक है।
कुछ समय बाद उस चिड़िया ने अब
ये तो हो गया उनके लिए जिन्होंने मेटा वॉइस से अपने वॉइस को डाउनलोड किया था, उनके लिए हो गया। और जिन्होंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग के थ्रू आवाज़ को यहाँ पे लाया था उनके लिए क्या ऑप्शन है वो मैं आपको अब बता रहा हूँ, ठीक है। तो ध्यान से देखना, हम लोग को क्लिक करना है यहाँ लेयर वाले ऑप्शन पे, एक देख सकते हो लेयर का ऑप्शन है, तो लेयर वाले पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएगा मीडिया का, तो जस्ट मीडिया वाले पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको चले जाना है आपका जहाँ भी वॉइस रिकॉर्ड हुआ है, स्क्रीन रिकॉर्ड करते हो तो जिस वाले भी फोल्डर में सेव होता है उस फोल्डर में जाना है। मेरा स्क्रीनशॉट्स वाला फोल्डर में सेव होता है ये, तो जस्ट यहाँ पे देख सकते हो मेरा वॉइस रिकॉर्डिंग वाला वीडियो यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो जस्ट उसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरीके से आपके स्क्रीन पे ये दिख जाएगा, ठीक है। इसी में मेरा वॉइस भी है और आपको यहाँ पे ये फोटो दिख रहा है, मतलब ये वीडियो है, ठीक है। तो हमको वीडियो नहीं रखना है, तो जस्ट सिंपली इसी पार्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आप इधर से इसको नीचे करोगे ना, स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा एक्सट्रैक्ट ऑडियो का, देख सकते हो यहाँ पे एक ऑप्शन है, ठीक है। तो एक्सट्रैक्ट ऑडियो पे सिंपली एक बार आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद ये वाले इसको डिलीट कर देना है। देख सकते हो ये सिलेक्टेड है, अभी भी सिलेक्टेड है, कैसे पता चलेगा आपको, ये येलो कलर से मार्क दिख जाएगा। तो जस्ट इसको सिलेक्ट करना है और इसको यहाँ पे आपको एक डिलीट का ऑप्शन है, तो जस्ट सिंपली एक बार डिलीट पे क्लिक कर देना है, तो वो डिलीट हो जाएगा। इससे क्या हुआ कि आपका वीडियो वाला पार्ट डिलीट हो गया और आपने जो वॉइस रिकॉर्ड करा वो ऑडियो यहाँ पे आपको मिल गया, ठीक है। तो जस्ट हम लोग इसको सिंपली प्ले करते हैं अब। तो देख सकते हो प्ले करते हैं तो स्टार्टिंग में हमारा साउंड नहीं है, हमारा जो वॉइस है यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है।
एक बार एक किसान था।
कुछ यहाँ से आपको दिखेगा, ये जो ब्लू कलर वाला जो आपको दिख रहा है सिलेक्टेड पार्ट जो वॉइस है उसमें आपको ये दिख रहा होगा, कहीं कहीं पे ये निशान दिख रहा है, समझ लो वहाँ पे वॉइस है, और जहाँ पे सीधा लाइनिंग है वहाँ पे वॉइस नहीं है, ठीक है। तो हम लोग की स्टोरी यहाँ से स्टार्ट होती है। तो सिंपली हम लोग को इसको क्लिक करना है, सेलेक्ट कर लेना है और इधर नीचे करेंगे तो हम लोग को एक ऑप्शन मिल जाएगा ट्रिम एंड स्प्लिट का। तो ट्रिम एंड स्प्लिट पे क्लिक करेंगे और हम लोग को लेफ्ट पार्ट को कट कर देना है। तो जस्ट ट्रिम लेफ्ट पे क्लिक करेंगे तो हम लोग को लेफ्ट वाला पार्ट कट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग को क्या करना है, इसको लॉन्ग प्रेस करके दबा के रखना है और इसको स्लाइड करके स्टार्टिंग पॉइंट पे लेकर के आ जाना है, ठीक है। और यहाँ से हम लोग एक बार बैक वाला बटन दबाएंगे, एक बार और बैक करेंगे और यहाँ से प्ले करेंगे।
एक बार एक किसान था।
तो देख सकते हो स्टोरी बिल्कुल सेट हो चुकी है।
एक दिन उसने अपने खेतों में फसल उगाई, लेकिन एक चिड़िया ने उसके खेत में घोंसला बना।
देख सकते हो बिल्कुल हमारी स्टोरी बिल्कुल सेट हो चुकी है परफेक्ट तरीके से। और अभी तक जिनको भी स्टोरी एडिट करने नहीं आ रही तो मैं फिर से एक बार बता दे रहा हूँ, प्लेलिस्ट का लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से जाकर के स्टोरी इस तरीके की स्टोरी एडिटिंग करना सीख सकते हो। और वॉइस डालने के लिए तो ये वीडियो मैंने बता दिया, तो आप इस वीडियो को देख करके इस तरीके से वॉइस भी डाल सकते हो। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इसको प्रॉपर तरीके से बढ़िया तरीके से समझ पाए होंगे। और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो पे।